Adinnadana veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
कामेसु मिच्छाचारा वीरमणि सिक्खापदं।
है, वो बाबा हमारा ही सबका संगठन है। अगर वो सुधर गए हैं और सही पैटर्न पे काम कर रहे हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, ये तो एक ही बात है। दरअसल आज की जो ये चर्चा है, ये चर्चा कई दिन चलेगी लगातार, और ये इसलिए भी चर्चा चलेगी लगातार क्योंकि आगे बुद्ध पूर्णिमा आ रही है सोलह तारीख को और उससे पहले दिल्ली का कार्यक्रम है पंद्रह तारीख को, और ये चर्चा तीन सौ पैंसठ दिन चलेगी क्योंकि लगातार हर महीने किसी ना किसी महापुरुष का जन्म आता रहता है। और नागपुर में जो रेजोल्यूशन पास हुआ है, जो संघ का आदेश आया है, जो संघादिशेष आया है, वो सभी के लिए पास हुआ है। नागपुर का जो संघ आदेश है वो ये कहता है कि हमारे किसी भी महापुरुष का जन्मदिन है या मरण दिन है या उसके कोई अच्छे कार्य का दिन है जो हम मनाते हैं, वो अब हर शहर में एक मनाया जाएगा, एक ही मनेगा। उसकी शुरुआत डॉक्टर Ambedkar के जन्मदिन से हुई। काफी सफलता इसमें रही क्योंकि बहुत सारे जिलों में लोगों ने चंदा नहीं दिया, वो खुद अपना दरी, अपना पैसा लेके, अपना खाना लेके वहां पहुंचे हैं और उन्होंने अपने इकट्ठे होने का प्रमाण दिया है वहां पर। ये जानकारी जैसे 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 आगे बढ़ेगी वैसे वैसे हम सफल होते चले जाएंगे। दरअसल हमको जो जयंती मनानी चाहिए और जो जयंती मनाने का पैटर्न है और जो पढ़े लिखे और बुद्धिजीवियों की जो जयंती होती है वो बहुत मजेदार जयंती होती है। उस जयंती में हमको इकट्ठे होके ये बताना चाहिए कि मेरा शहर ये है और इस शहर में तीन सौ पैंसठ दिन में, यानी कि जो पहले तेरह अप्रैल गई है, तेरह अप्रैल दो सौ दो हजार इक्कीस से लेके चौदह अप्रैल दो हजार बाईस तक मेरे, हमको ये बताना चाहिए कि मेरे शहर में जो ये मेरा शहर है उस शहर के अंदर पचास कम से कम IAS बने हैं, उसके अंदर पचास पुलिस में इंस्पेक्टर बने हैं, सौ उसमें फलाने अफसर बने हैं, तीन सौ उसमें फलानी जगह गए हैं, इतने लोग विदेश में गए हैं, इतने लोगों ने पीएचडी कर ली है, इतने लोगों ने ये काम किया है, उतने लोगों ने वो काम किया है, हमारी महिलाएं इतनी आगे बढ़ी हैं, हमारे बच्चे अब इतने परसेंट पढ़ने लगे हैं। ये चौदह अप्रैल को हमें अनाउंसमेंट करनी चाहिए हर शहर में कि अब हमारे शहर ने इतनी तरक्की कर ली है पिछले बाबा साहब के जन्मदिन से लेकर और इस तक। हमको अपनी तरक्की बतानी चाहिए, हमको अपनी सारी चीजें बतानी चाहिए कि हम कितने इकट्ठे हुए, कितना हमने काम किया, कितना नहीं किया। और बाबा साहब का ये सपना हमने इस साल इतना परसेंटेज पूरा कर लिया और अगले साल हम और मेहनत करेंगे और हमारा शहर इसमें और शहरों के मुकाबले में बाबा साहब की बात को मानते हुए और काम करेगा। हमको ये उपलब्धियां बतानी चाहिए मंच से और स्टेज से, और जो लोग वहां इकट्ठे होते हैं उनसे, और पूरे शहर को बतानी चाहिए। इसका पर्चा छपना चाहिए। किसी को कोई दिक्कत हो रही है तो हम उसकी ये मदद करेंगे, पढ़ाई में, लिखाई में, रोजगार में, काम में, क्या है क्या नहीं है।
जयंती इसलिए मनाई जानी चाहिए। और जयंती का मना किसने रहे हम? जयंती इसलिए मन रही है कि मेरे को एक भिक्खु का बार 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 मैसेज आता है और भिक्खु ये कहते हैं कि आज मेरी मीटिंग फलानी जगह है, मेरे को वहाँ बुलाया है, मेरा वीडियो इतने लोग देख रहे हैं, आज मैं वहाँ जा रहा हूँ। यहाँ जो कंपटीशन चल रहा है कि तुमको कहाँ बुलाया, तुमको कहाँ नहीं बुलाया। अरे भाई, बुलाने बुलाने का कंपटीशन चल रहा है, भाषण का कंपटीशन चल रहा है, मीटिंग में आने जाने का कंपटीशन चल रहा है, तेरी मीटिंग में कितने आदमी और मेरे मीटिंग में कितने आदमी और तूने कहाँ लगाई और मैंने कहाँ लगाई, तेरा मंच कैसा और मेरा मंच कैसा और तेरा माइक कैसा और मेरा माइक कैसा, और तूने कितना बड़ा मोमेंटम दिया और मैंने कितना छोटा मोमेंटम दिया, और तेरी फूलमाला दो फुट की और मेरी फूलमाला चार फुट की, और तेरी मैं क्या बोलते हैं, पुलिस का वो अधिकारी आया और मेरी मीटिंग में वो IAS आया और तेरी मीटिंग में वो रिटायर्ड IAS आया और तेरी मीटिंग में ये मंत्री आया। ये सब दिख, दिखावा और ये सब जो चीजें चल रही हैं, इससे नुकसान हो रहा है। दरअसल जब जयंतियाँ मनाई जाती हैं और जयंती की बात होती है तो जो दूसरे लोग हैं वो ये कहते हैं कि अरे बाबा साहब Ambedkar की जयंती आई, बहुत बुरी बात है, ये सब लोगों में जागृति आ रही है, ये सब लोग इकट्ठे हो रहे हैं, ये सब लोग बाबा साहब की जयंती मना रहे हैं, ये ठीक नहीं है, ठीक नहीं है, खराब है। पर ये सब लोग अलग अलग जयंती मना रहे हैं, ये अच्छी बात है। ये दूसरे लोग सोचते हैं, दूसरे लोग कहते हैं कि जयंती मना रहे हैं ये खराब बात है, पर जयंती अलग अलग मना रहे हैं ये अच्छी बात है। और हमारे जो लोग हैं वो क्या कहते हैं, हमारे लोग कहते हैं कि जो जयंती मना रहे हैं, जो जयंती चल रही है और जो जयंती अलग अलग मना रही है, वो दोनों के दोनों ठीक है, दोनों के दोनों बढ़िया है, वो दोनों को अप्रूवल देते रहे, जबकि दूसरे वाले लोग अलग अलग जयंती मनाने को अच्छा दे रहे हैं। जब विरोधी विचारधारा के लोग किसी काम को अच्छा बचाएँ तो हमको सतर्क होना चाहिए कि ये अच्छा क्यों बता रहे हैं, हमारे अलग अलग जयंती मनाने को अच्छा क्यों मना रहे हैं, क्योंकि अलग अलग जयंती मनाने से हम कोई बाबा साहब की उपलब्धि नहीं बता रहे हैं, हम तो अपनी नालायकी बता रहे हैं। हम तो ये बता रहे हैं कि हम कितने बड़े नालायक हैं कि हम बाबा साहब के जन्मदिन को एक मौके, एक अच्छा मौका जहाँ हम अपनी उपलब्धि बताएँ, जहाँ हम आगे की समस्या बताएँ, आप बैठ के बात करें और पूरा शहर एक साथ बैठ के बात करें, एक साथ मिले जुले, हम और टुकड़े कर देते हैं, एक दूसरे को दिखावे में और देखने में और टुकड़े कर देते हैं। तेरा डीजे इतना बड़ा, मेरा डीजे इतना बड़ा, तूने इतनी गाड़ी लेके आया, मैं इतनी गाड़ी लेके आया, तेरा झंडा इतना ऊँचा, मेरा झंडा इतना ऊँचा, आपस में ही हम बिखरे जा रहे हैं, आपस में ही सारा चीज खत्म होते जा रहे हैं। ये इसलिए जयंती मनाना नुकसानदायक हो रहा है। जयंती कभी भी किसी महापुरुष की मनाना नुकसानदायक नहीं होता है, पर अलग अलग जयंती मनाने से हम विरोधियों का काम कर रहे हैं। विरोधी हमको अलग अलग करना चाहते हैं, हम पहले से अलग अलग होते जा रहे हैं और उस व्यक्ति के नाम पर अलग होते जा रहे हैं जिस व्यक्ति ने हमको मरते मरते भी कहा कि मेरे बच्चों इकट्ठे रहना। इसलिए जयंती हमें नुकसान दे रही है।
जयंती मनाना बहुत अच्छा है। गाँव में जो जयंती मन रही है वो बहुत फ़ायदेमंद है, क्योंकि गाँव में एक ही जयंती बनती है, छोटे कस्बे में एक ही जयंती बनती है, वो बहुत फ़ायदेमंद है। पर जो बड़े शहरों में दिक्कत आ रही है, वो दिक्कत हमें गाँव के लोगों को भी निराश करती है, क्योंकि शहर में अंदर जो हलचल होती है, राजधानी में जो हलचल होती है, उसका असर नीचे तक जाता है। इसको कोई चर्चा करने को तैयार नहीं है। चर्चा कौन करेगा? सबके धंधे चलते हैं, सबकी पर्चियाँ कटती हैं, सबके पैसे आते हैं, सबकी मौज होती है, सबकी मस्ती होती है, सबके फ़ोटो खींचते हैं, सबके नाम छपते हैं, किसके बैनर होते हैं और किसके पैसे से? पब्लिक के पैसे से, हमारे पैसे से। इसलिए बार बार कहा जाता है कि इनको सुधारने का सबसे आसान तरीका है। अभी जो हमारे भाई आए, उन्होंने ये कहा कि हमको भूख हड़ताल कर देनी चाहिए नेताओं के पास, हमको गुस्से में थे, वो कुछ और भी कहना चाहते थे, उनको कहना चाहिए, क्योंकि नुकसान हमारा बहुत है, क्योंकि हमारे जो एंकर हैं उनकी भी भाषा मर्यादित है, वो भी कहते हैं कि भाई थोड़ा सा पेशेंस रखो, पर कहाँ तक आदमी पेशेंस रखेगा? हम तो यहाँ तक कहते हैं भैया इनके पैसे बंद करो, हड़ताल करना बिल्कुल वाजिब है, कोई और एक्शन लेना है वो भी लो, क्योंकि हमारे पास समय नहीं है। अगर हम चुप बैठ गए तो मारे जाएँगे। इसलिए ये टॉपिक तीन चार पाँच दिन चलेगा और खुल के आप बोलिए, खुल के बोलिए, खुल के बोलेंगे तो बाद में करेंगे, और खुल के नहीं बोलेंगे तो बाद में करेंगे क्या? क्योंकि अलग अलग कोई भी काम करना हमारे लिए जहर के बराबर है, चाहे बेशक वो हमारे बाबा साहब की जयंती है। कोई कहे कि जयंती मनाना बहुत अच्छी बात है, इसमें कोई शक नहीं है कि जयंती मनाना बहुत अच्छी बात है, मगर वही जयंती अगर अलग अलग बनेगी तो बहुत खराब बात है, क्योंकि अलग अलग तो हमारे टुकड़े हो ही रहे हैं और फिर बाबा साहब के नाम पर भी अलग अलग टुकड़े हो रहे हैं, तो हमको इकट्ठी कौन सी जयंती करेगी फिर? बाबा साहब से बड़ी कोई जयंती है नहीं, और इस जयंती में भी अगर हमारे हज़ारों टुकड़े लाखों टुकड़े हो रहे हैं तो फिर किस जयंती का इंतज़ार करोगे जो हमें इकट्ठा करे? इसलिए इस टॉपिक की चर्चा लगातार लगातार करते रहिए, क्योंकि हमें जुड़ना है, और जुड़ना कैसे कैसे है हर बार बताया जाता है कि जहां जहां है और जैसे जैसे है वहां वहां जुड़ेंगे। तो जैसे जैसे जुड़ने में जयंती भी तो आती है, जैसे जैसे जुड़ने का मतलब जयंती भी तो हमें जोड़ेगी, और जहां जहां जयंती है वहां वहां हमें जोड़ेगी। पर जहां जहां जयंती अगर वहां वहां हमें तोड़ती है और जैसे जैसे जयंती है वैसे वैसे हमें तोड़ती है, तो हम जुड़ेंगे कब? और उस जयंती का फायदा क्या हुआ? हमने लाखों रुपया भी बहाया और फिर नुकसान भी ले लिया। इसको कहते हैं कोड़ में खाज। एक तो कोड़ और ऊपर से खाज, एक तो हम पहले ही टूटे हुए हैं और ऊपर से फिर जो जोड़ने वाला हमारा मसीहा है उसके नाम पे भी टूटेंगे, तो हमको जोड़ने के लिए कोई आने वाला नहीं है अब। इसलिए इस टॉपिक को दिया गया है, इसलिए इस टॉपिक को खुल के बोले। अब इस टॉपिक में बहुत सारा माल मसाला है, आप सोचेंगे समझेंगे तो इस टॉपिक में निकल के आएगा। आप और थोड़ा ध्यान लगा, ध्यान लगाइए, बचपन से लेके अब तक देखिए कि हमें कितने नुकसान हुए हैं, कितने फायदे हुए हैं, तो आपको इसकी बारीकियों का पता चलेगा। तीन चार दिन इस टॉपिक को रन करेंगे हम, और जो लोग कंसेप्ट देने वाले हैं वो इसी कंसेप्ट पे अपना कंसेप्ट देते हैं, जैसे मैंने दिया है तो अच्छा हो जाएगा। धन्यवाद।
आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने फेसबुक पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन ले लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
Dhammam saranam gacchami.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saranam gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saranam gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
साधु साधु साधु।